और ज्योतिष आचार्य जी, भगवान विष्णु चार महीने योग निद्रा में चले जाते हैं, क्यों चले जाते हैं और इसका संबंध शेषनाग और माता दुर्गा से कैसे है?
हर हर महादेव, जय बाबा विद्यानाथ। भगवान विष्णु चार महीना सो जाते हैं, यानी 120 दिन तक शयन करते हैं। ऐसे भी दिनचर्या के हिसाब से हर व्यक्ति को छः घंटा सोना चाहिए। तो इस हिसाब से एक वर्ष में तीन महीना जो होता है वह भगवान का शयन का दिन होता है। तो तीन महीना नहीं, उसको चार महीना यानी 120 दिन तक भगवान सोते हैं। इसकी कथा जो है वह वामन पुराण में लिखा हुआ है। वामन पुराण में इसका वर्णन है। जब राजा बलि यज्ञ कर रहे थे, सौ यज्ञ, उसमें वामन अवतार के समय की कथा है कि तीन पग भूमि जब भगवान वामन ने मांग लिया तो उसके बदले तीन पग भूमि लेकर के उसके बदले बलि भी वरदान मांगा कि यदि मैं आपको तीन पग भूमि मुँह मांगा दिया तो आप भी मुझे मुँह मांगा वरदान दें। तो भगवान विष्णु से वह मुँह मांगा वरदान मांगा कि हमारे लोक में यानी पाताल में जहाँ का राजा बलि है वहीं आप विराजमान रहें। तो इसकी कथा थोड़ी सी लंबी है। तो कथा में लक्ष्मी जी जब विष्णु भगवान वामन ये बलि के यहाँ चले गए, वामन भगवान, और वहीं रह गए, तब लक्ष्मी जो है बलि के पास जा कर के रक्षा बांध करके वह भगवान को मुक्त कराए। उसी समय आशीर्वाद मिला कि भगवान चार महीने राजा बलि के दरबार में विराजमान होंगे। तो हरि शयन एकादशी से लेकर के उत्थान एकादशी तक भगवान विष्णु राजा बलि के लोक में पाताल चले जाते हैं। इसलिए उस मान्यता के आधार पर ही भगवान चार महीना शयन करते हैं और चार महीने का भार जो है वह शंकर शिव परिवार को दिया गया है। तो चार महीना में सावन जो है वह शंकर भगवान के नाम से अर्पण हुआ। एक महीना शंकर भगवान चलाए सावन, भादों में गणेश जी चलाते हैं और आश्विन में मैया पार्वती दुर्गा जी चलाती हैं। कार्तिक में कार्तिक जी गणेश जी के जो बड़े भाई हैं, शंकर भगवान के जो बड़े सुपुत्र हैं, वो कार्तिक महीना चलाते हैं। इस प्रकार से सृष्टि की रचना, संरचना जो होता है, संचालन जो होता है, वह चार महीने शिव परिवार करते हैं। भगवान जब तक विश्राम करते हैं और जब तक भगवान विश्राम करते हैं तब तक चातुर्मास भी होता है। इसी जब भगवान शंकर नहीं हैं तो इसी को लेकर के साधु संत महात्मा चार महीना तक चातुर्मास का व्रत रखते हैं कि विष्णु भगवान सोए हुए हैं, पाताल लोक में चले गए हैं, चार महीने कोई शुभ काम नहीं होता है और ऋषि महात्मा लोग एक समय भोजन करके चार महीना गुफा कंदरा जंगलों में व्यतीत करते हैं। ऐसे भी चार महीना गृहस्थाश्रम में कोई शुभ कर्म नहीं करना चाहिए।